हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं ज्योग्राफी के चैप्टर, यानी ज्योग्राफी जो भूगोल है ये अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर होने वाला है, क्योंकि इसमें हम भूगोल के विषय में बहुत ही विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। प्रमुख स्थल रूप और उनका आर्थिक महत्व। देखिए, इसमें हम तीन के विषय में पढ़ेंगे, पठार, पर्वत और मैदान के विषय में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और जानेंगे कि इसका आर्थिक महत्व क्या है। तो सबसे पहले हमारे समक्ष जो आया है पॉइंट वो है पर्वत। देखिए, पर्वत पर्वत के विषय में हम विस्तार पूर्वक जानेंगे और इसकी जो है आर्थिक महत्व पर भी हम प्रकाश डालेंगे, तो इससे जो है इंपॉर्टेंट हमारे साथ रहेगा। तो चलिए देखते हैं पर्वत में क्या कुछ बताया गया और क्या समझाने की कोशिश यहाँ पर की गई है। कहते हैं धरातल पर विद्यमान तीन विस्तृत जो स्थल रूप है, या तो पठार हो सकती है, पर्वत हो सकती है, मैदान हो सकती है, जो भूपट्टी के जो है <coughs> विरूपण का परिणाम है। इसमें से पर्वत सबसे रहस्यमयी रचना होती है। पर्वत की रचना जो हुई है बहुत ही रहस्यमयी हुई है। पर्वतों द्वारा पृथ्वी की संपूर्ण सतह का जो है सत्ताईस प्रतिशत भाग घिरा हुआ है। पर्वत पृथ्वी की सतह के ऊपर उठे हुए भाग है जो आसपास की भूमि से बहुत ही ऊंचे हैं, परंतु धरातल के सभी ऊपर उठे हुए भाग पर्वत नहीं कहलाते हैं। यानी उठे हुए भाग जो है पर्वत नहीं कहलाते हैं। किसी असल रूप के पहचानने के लिए ऊंचाई और ढाल दोनों को जो है सम्मिलित किया जाता है। यानी हर उठा हुआ चीज़ को जो है हम पर्वत नहीं कह सकते। इसके लिए आपको थोड़ा सा जो है ज्योग्राफिकली दिमाग लगाना पड़ेगा। कहते हैं ऊंचाई और ढाल दोनों को सम्मिलित इसमें किया जाता है और इसे नाते जो है तिब्बत की जो है ऊपर उठी हुई भूमि पर्वत नहीं कहलाएगी। इसकी ऊंचाई समुद्र तल से जो है कम से कम पैंतालीस सौ मीटर है, तो इसको हम समुद्र हम जो है इसको हम पर्वत नहीं कहेंगे, ये एक मैदानी क्षेत्र कहलाएगा। यहाँ ध्यान रखने योग्य बात यह है कि पर्वत श्रेणियों के बनने में लाखों वर्ष लगते हैं। देखिए, पर्वत जो है एकाएक नहीं बनता, इसको बनने में बहुत लाखों साल लगते हैं और इस लंबी अवधि में अंतर जो है, आंतरिक बल जो है भूमि के ऊपर उठने में व्यस्त रहते हैं, यानी धीरे धीरे जो है भूमि के आंतरिक पार्ट जो है ऊपर की तरफ उठते रहते हैं। तो इसके विपरीत बाहरी बल इस पर ऊपरी जो उठी भूमि काटने, छाटने और अपरद करने में जुटे हुए रहते हैं और इस तरह जो है पर्वत का निर्माण होता है। माउंट एवरेस्ट ऐसे ऊंचे एक पर्वत श्रृंखला का निर्माण तभी हो पाता है जब आंतरिक बल का जो है पर्वत जो निर्माण कार्य या जमीन के ऊपर उठाने वाले कार्य जो है बाहरी बलों के अपरदन कार्य की अपेक्षा अधिक द्रुत गति से होता हो। अंत पर्वत धरातल के ऊपर उठे हुए ये भूभाग है, इसके ढाल जो है तीव्र होते हैं और समुद्री तट से जो लगभग एक हज़ार मीटर से भी अधिक ऊंचे हो सकते हैं। पर्वत की समुद्र की सतह से सामान्य ऊंचाई हज़ार मीटर से अधिक मानी जा सकती है।
स्थानीय उच्चवाच लक्षणों में पर्वत की एक ऐसा स्थल रूप है जिसका उच्चतम और न्यूनतम भागों के बीच जो है सर्वाधिक अंतर होता है। निर्माण क्रिया के आधार पर पर्वतों को निम्न चार भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। सबसे पहले हमारे समक्ष आता है वलय पर्वत, दूसरा है खंड पर्वत, तीसरा है ज्वालामुखी पर्वत और उसके बाद है अपशिष्ट पर्वत। तो ये तीनों पर्वत, चारों पर्वत जो है काफ़ी मायने में इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं इन पर्वतों के बारे में। सबसे पहले हमारे समक्ष जो है वलय पर्वत है। वलित पर्वत क्या है? हमने पिछले पाठ में पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी की आंतरिक हलचलों के कारण जो है परतदार शैलों में बलन पड़ते हैं, यानी बलन पड़ना स्वाभाविक बात है। वलित पर्वत जो है परतदार शैलों के ऊपर उठने के परिणाम स्वरूप बनी पर्वत श्रेणियों के वलित पर्वत कहते हैं। वलित पर्वत जो है परतदार शैलों पर लाखों वर्ष तक आंतरिक जो है क्षैतिज उत्पीड़न बल लगे रहते हैं, तो ये वे मुड़ जाते हैं और उनमें जो है उद्वलन और जो है नतवलन पड़ जाते हैं। कालांतर में ये जो है अपनीतित और अवनीतियों के रूप में विकसित हो जाती हैं और इस प्रकार की जो है हलचलें समय समय पर होती ही रहती है। और जब वलित शैल बहुत ऊंची प्राप्त कर लेते हैं तो बल्ले पर्वत का जन्म हो जाता है। तो इस प्रकार से जो है वलित पर्वत का जन्म होना एक स्वाभाविक बात बन जाती है। अब देखिए यही बात अगर हम समझना चाहें तो संपीड़न संपीड़न बलों के परिणाम स्वरूप बनी वलित परतदार शैलों के ऊपर उठने की वलित पर्वत कहते हैं। यानी संपीड़न बलों के कारण जो पर्वत का निर्माण होता है उसे हम बलित वलित पर्वत कहते हैं। एशिया के हिमालय जो है इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। यूरोप के जो है अल्प्स, उत्तर अमेरिका के रॉकी और दक्षिण अमेरिका के एंडीज संसार के प्रमुख वलित पर्वत में से माना जाता है। और इन पर्वतों का निर्माण अत्य, जो अत्यंत आधुनिक पर्वत निर्माणकारी युग में हुआ है। अंततः यह सभी नवीन जो है वलित पर्वतों के नाम से भी जाना जाता है। और इसमें से कुछ जो है पर्वत श्रेणी जैसे ही हिमालय पर्वत तथा अब भी जो है ऊपर उठ रहे हैं। यानी हिमालय पर्वत देखा जाए तो अभी भी जो है ऊंचा होता चला जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो संसार के प्रमुख वलित पर्वत दिखाया गया है। एटलस हो गया, एंडीज हो गया, राकी पर्वतमाला हो गया, एपलेशियन हो गया, इरोली पर्वत हो गया, इकोन हो गया, हिमालय हो गया, सारे के सारे पर्वत जो है वलित पर्वत का उदाहरण स्वरूप है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है खंड पर्वत। खंड पर्वत का निर्माण भी पृथ्वी की आंतरिक हलचलों के कारण ही होता है। जब परतदार शैल पर तनाव बल लगते हैं, जब प्रत, जब परतदार शैल होते हैं उस पर जब तनाव पड़ते हैं तो उनमें दरार या भ्रश पड़ जाते हैं। जब लगभग दो समांतर वर्षों के भ्रंशों के बीच की भूमि आसपास की भूमि की तुलना में काफ़ी ऊपर उठ जाता है तो उस ऊपर उठी भूमि को जो है खंड पर्वत या जो भ्रशत पर्वत या भ्रशखंड कहते हैं। खंड पर्वत का निर्माण उस परिस्थिति में होता है जब दोनों भ्रंशों के बाहर की भूमि नीचे बैठ जाती है और पर्वतों के बीच की भूमि उठ रही होती जाती है। खंड पर्वत को जो है होस्ट भी कहते हैं और खंड पर्वत में शैलों की परत वलित अथवा समतल में भी कोई भी हो सकता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो है फ्रांस के वेसेज और जर्मनी के ब्लैक फॉरेस्ट और उत्तरी अमेरिका के सिरो रानेवाद खंड पर्वत की विशेष उदाहरण में से एक माना जा सकता है। देखिए, खंड पर्वत जो है कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक साइड जो है ज़मीन धंस गई है और दूसरी साइड जो है ज़मीन ऑटोमेटिक ऊपर उठ रही है। तो ये खंड पर्वत का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी बात है। देखिए, यहाँ पर एरो से भी दिखाया गया है कि एक तरफ धंस रही है, एक तरफ उठ रही है। उसके पश्चात हमारे समक्ष अत्यंत महत्वपूर्ण है ज्वालामुखी पर्वत। ज्वालामुखी जिसे नाम से ही आपको समझ में आ गया होगा, जिसके विषय में हम पिछले चैप्टर में भी पढ़े थे कि पृथ्वी का आंतरिक भाग या तो भूगर्भ बहुत गर्म है, ये तो आपको भी पता है कि जो आंतरिक भाग है बहुत ही गर्म है। भूगर्भ के गहरे भागों में अत्यधिक तापमान के कारण ठोस शैले द्रव्य जो है मैग्मा में बदल जाते हैं। जब यह पिघल पिघला हुआ शैल पदार्थ ज्वालामुखी के उद्गार में भू, जो है भूगर्भ से धरातल पर आता है तो वह मुख के चारों ओर इकट्ठे हो जाते हैं और ये जमकर जो है शंकु का रूप धारण कर सकता है। ज्वालामुखी के प्रत्येक उद्गार के साथ इस शंकु की ऊंचाई बढ़ती ही चली जाती है और इस प्रकार वह पर्वत का रूप ले लेता है। पर्वत जो ज्वालामुखी से निकले पदार्थों के जमा होने से बनते हैं उन्हें ज्वालामुखी पर्वत कहते हैं। संग्रहित पर्वत जो पर्वत भी कहलाते हैं, इसको संग्रहित पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। हवाई द्वीपों का जो है मौना लोआ, मन जो है मन्नेमान, बर्मा का जो है माउंट पोपा, इटली का जो है वेसुवियस, इक्वेडोर का जो है कोटोपैक्सी, जापान का जो है फ्यूजियामा और ज्वालामुखी पर्वतों का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। तो ये एग्जाम्पल जो है कई मान्य यूपीएससी एग्जाम के बच्चों के लिए भी अत्यंत जो है महत्वपूर्ण रहेगा। तो यही क्वेश्चन जो है यूपीएस में ही पूछे जाते हैं, तो बच्चे यहाँ वहाँ जो है भटक रहे होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ज्वालामुखी पर्वत जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट दर्शाने की कोशिश किया गया है। ये जो मैग्मा निकलती है तो आसपास इकट्ठा होगा तो ये पर्वत का रूप धारण करेगा, एक जनरली सी बात है। तो ज्वालामुखी पर्वत जो है ये पर्वत निर्माण का सबसे अच्छा एग्जाम्पल के तौर पे देखा जा सकता है। उसके पश्चात जो हमारा अगला है अवशिष्ट पर्वत। अवशिष्ट पर्वत क्या है? अपक्षय या अपरदन के विभिन्न कारक हैं। नदियाँ, पवन, हिमानी आदि धरातल पर जो है निरंतर कार्य करते ही रहते हैं। यह भूपट्टी की ऊपरी समतल को कमजोर करने के साथ उसे काटते छांटते रहते हैं। जैसे कि धरातल पर किसी पर्वत श्रेणी का उद्भव होता है तो क्रमण के कारक जो है अपरदन द्वारा उसे नीचा करना शुरू कर देते हैं। अपरदन कार्य शैलों की बनावट पर बहुत ही निर्भर करता है। हजारों वर्ष के बाद मुलायम शैलों कट कर बह जाते हैं तथा कठोर शैलों बन बने भूभाग जो है उच्च भूखंडों के रूप में ही खड़े रहते हैं। इन्हें ही हम अवशिष्ट पर्वत कहते हैं। यानी देखा जाए तो उच्च भूखंड के रूप में ही खड़े रहते हैं, जिसे हम अवशिष्ट पर्वत कहते हैं। भारत की अगर देखा जाए तो नीलगिरी इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। और परसनाथ तथा जो है राजमहल की पहाड़ियाँ अवशिष्ट जबशिष्ट पर्वतों के सबसे अच्छा एग्जाम्पल के तौर पे देखा जा सकता है। अगर आपको लगता है कि अवशिष्ट पर्वत आपने देखा नहीं है तो डायग्राम में जैसे दिखाया गया है कुछ इसी प्रकार के जो है पर्वत आपको नजर आएगी, तो इसे ही हम अवशिष्ट पर्वत के नाम से जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है पर्वत का आर्थिक महत्व। देखिए अगर आपने पर्वत के बारे में जाना है तो पर्वत के आर्थिक महत्व के बारे में जानना भी बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। यदि हम पर्वतों की आर्थिक महत्व के विषय में बात करें तो ये कई मायने में इंपॉर्टेंट रहेगा और जानना भी बहुत ज़रूरी है। कहते हैं अगर हम इसके आर्थिक महत्व के विषय में चर्चा करें तो सबसे पहली बात तो यही आता है कि जो है संसाधनों के भंडार, पर्वत जो है कई संसाधनों के भंडार के रूप में देखा जा सकता है। ये कई एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पर्वत का आर्थिक महत्व जो है आपको कहीं नहीं मिलेगा, सिर्फ यहीं देखने को मिलेगा, तो ये आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। कहते हैं संसाधनों के भंडार, सबसे पहले हमारा संसाधनों के भंडार, तो पर्वत प्राकृतिक संपदा से भंडार है, यानी पर्वत देखा जाए तो प्राकृतिक संपदा के सबसे बड़ा भंडार है। संयुक्त राज्य अमेरिका के जो है अपलेशियंस पर्वतमाला कोयला और चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है। पर्वत पर उगने वाले कई प्रकार के वनों में हमें विभिन्न उद्योगों के लिए जो है इमारती लकड़ी, लाख, गोंद, जड़ी बूटियाँ तथा कागज उद्योग के लिए लकड़ी प्राप्त होती है। पर्वतीय ढलानों पर चाय या जो है फलों की कृषि का विकास हुआ है, जो कि काफ़ी आर्थिक तौर पे इसका जो है बहुत ही बेनिफिट है। उसके पश्चात अगर हम बात करें जल विद्युत उत्पादन के लिए, तो कहते हैं जल विद्युत उत्पादन के लिए आजकल जो है माउंटेनों का बहुत ही उपयोग किया जा रहा है। कैसे उपयोग किया जाता है? देखिए, पर्वतीय प्रदेश में बहने वाली नदियों के जल प्रांतों द्वारा जल विद्युत उत्पन्न की जाती है, क्योंकि वहाँ पर माउंटेन रहती है, पर्वत रहती है, तो ऊपर से पानी गिरेगी तो जनरल सी बात है हम इसका विद्युत उत्पादन करने में इसका उपयोग किया जा सकता है। कोयले की कमी जो है वाले जो है पर्वतीय देश जैसे जापान, इटली, स्विट्जरलैंड में जो है जल विद्युत का जो है यहाँ पर पर्वतों के द्वारा जो है उत्पन्न किया जाता है और ये कई मायने में जो है अपना जो इन्होंने विकसित किया है। उसके बाद है जल के समीप भंडार। जल के असीम भंडार यहाँ पाया जाता है। कहते हैं ऊँचे जो है हिमाच्छादित या भार जो है भारी वर्षा वाले पर्वतों से निकलने वाली सदावहीन नदी या जल का सबसे बड़ा भंडार होता है। उनसे नहरें निक, निकल कर खेतों की सिंचाई की जा सकती है, जिससे विभिन्न फसलों का अधिक अधिक उत्पादन होता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है उपजाऊ मैदान जो है मैदानों के निर्माण में सहायक। देखिए पर्वत जो होती है उपजाऊ मैदानों के निर्माण में कई मायने में इंपॉर्टेंट होती है, ऊँचे पर्वत से निकलने वाली नदियाँ कटाव द्वारा मिट्टी बहाकर निचली घाटियों में जमा कर जाती है, जिससे उपजाऊ मैदान का निर्माण होता है। आपने देखा भी होगा कि पहाड़ों से जितने भी गाढ़ आती है, मिट्टी आती है, वो हमारे समतल में बिछ जाती है और ये काफ़ी उपजाऊ मिट्टी होती है जो कृषि के लिए जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है। उत्तर भारत का विशाल मैदान गंगा, सतलुज और जो है ब्रह्मपुत्र नदी की सबसे अच्छी देन है। उसके पश्चात अगर हम राजनीतिक सीमाओं की बात करें तो पर्वत दो देशों के बीच जो है राजनीतिक सीमाएँ बनाते हैं तथा जो है कुछ हद तक आपसी आक्रमण से भी बचाते हैं। हिमालय पर्वतमाला भारत और चीन के बीच राजनीतिक सीमा बनाए हुए हैं। इससे जो है उनको जो है भारत पर अटैक करने में भी बहुत ही दुष्कर कार्य लगते हैं। उसके पश्चात हमारे समक्ष जलवायु पर प्रभाव। देखिए, पर्वतों पर नीचे तापमान पाए जाते हैं। आपने देखा होगा कि पर्वतों पर जाने से जो होता है वहाँ पर काफ़ी नीचा तापमान पाया जाता है, यानी बहुत ठंड होता है। पर्वत दो प्रदेशों के बीच जलवायु विभाजक का कार्य भी करता है। उदाहरण के लिए हिमालय पर्वतमाला मध्य एशिया से आने वाली गतिशील पवनों को भारत में आने से रोकती है। वो दक्षिण पश्चिमी मानसून पवनों को भी रोक कर उन्हें दक्षिण ढलानों पर वर्षा करने के लिए बाध्य करती है। तो पर्वत का जो है सबसे अधिक इंपॉर्टेंट जलवायु के रूप में देखना जो है स्वाभाविक बात रहता है। उसके पश्चात सबसे इंपॉर्टेंट जो है पर्यटन का केंद्र स्थान। देखिए, पर्यटन कहते हैं किसी भी देश के अर्थव्यवस्था के लिए जो है जो है पर्यटन होना बहुत ज़रूरी है। तभी तो भारत का एक वर्ड है अतिथि देवो भव, क्योंकि जितना भी हमारे देश में अतिथि आएँगे दूसरे देशों से, इतना ही हमारा देश जो है इकोनॉमिकल अर्थव्यवस्था में मजबूत होगा। तो पर्वतमाला जो है इसमें बहुत महत्वपूर्ण योगदान देता है। बात अगर करें पर्वतमाला के केंद्र यानी पर्यटन केंद्र के रूप में, तो प्राकृतिक सौंदर्य केंद्र या स्वास्थ्यवर्धक स्थान होने के कारण बहुत से पर्वतीय स्थल जो है पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित हो जाते हैं। ऐसे स्थानों पर पर्यटन एक एवं होटल व्यवसाय विकसित हो जाते हैं। भारत के अगर शिमला देखा जाए, नैनीताल देखा जाए, मसूरी, श्रीनगर पर्वतीय नगरों के उदाहरण हैं। आपने कभी भी अगर नाम देखा होगा कहाँ जाना है तो आप शिमला, नैनीताल, मसूरी और श्रीनगर की ही बात करते हैं, क्योंकि ये स्थल जो है पर्वतीय क्षेत्र के साथ साथ यहाँ का दृश्य जो है बहुत ही मनमोहक है और देखने योग्य है। यहाँ तक कि इंडिया के लोग तो आकर्षित होते ही होते हैं, प्लस विदेश के लोग भी इसको देखने के लिए दूर दराज से यहाँ पर जो है पर्यटक के रूप में आते हैं और ये सारी दुनिया के जो है सैलानियों को काफ़ी आकर्षित करती है और काफ़ी उनको जो है अच्छा लगता है। यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर आया है प्रमुख स्थल रूप और उनका आर्थिक महत्व, इसके अंतर्गत जो हमारा अगला टॉपिक है पठार है। देखिए, पठार प्लेटूस यानी पठार का जो है क्या महत्व है और पठार इतने महत्वपूर्ण क्यों होते हैं। पठार पृथ्वी की सतह का लगभग अठारह प्रतिशत भाग घेरे हुआ है और पठार का एक बहुत ही विस्तृत भू ऊँचा भाग है, जिसके सबसे ऊपर का भाग जो है पर्वत के विपरीत लंबा चौड़ा और लगभग समतल होता है।
पठारी क्षेत्र में बहने वाली नदियाँ पठार पर प्रायः गहरी घाटियाँ और महाखंड बनाती हैं और इस प्रकार पठार का जो है मौलिक समतल रूप जो है कटा फटा या ऊबड़ खाबड़ हो जाता है। फिर भी पठार जो है आसपास के क्षेत्र या समुद्री तल से काफ़ी ऊँचा होता है। पठार की ऊंचाई जो है समुद्र तल से 600 मीटर ऊपर मानी जा सकती है, परंतु तिब्बत और बेलसिला जैसे पठार समुद्री तल से जो है 3600 मीटर से भी अधिक ऊँचे माने जाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। पठार अगर देखा जाए तो 18 प्रतिशत जो है हमारे पृथ्वी का सतह को जो है घेर रखा है और कहते हैं पठार जो है समुद्री तल से काफ़ी ऊँचा होता है, यानी पठार की ऊंचाई लगभग समुद्र तल से जो होता है 600 मीटर ऊपर मानी जाती है। तो ये सारी बातें इंपॉर्टेंट यहाँ पर आता है। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है पठारों का वर्गीकरण। देखिए पठारों का वर्गीकरण जो है मैक्सिमम तीन भागों में किया जा सकता है, यानी भौगोलिक स्थिति एवं संरचना के आधार पर पठारों को तीन श्रेणियों में बांटने की प्रावधान है। एक तो हमारा समक्ष आता है अंतरा पर्वतीय पठार, दूसरा होता है गिरिपद पठार और उसके बाद तीसरा जो होता है महाद्वीपीय पठार। चलिए देखते हैं पहले पठार क्या कहता है हमें। हमारे समक्ष जो आया है अंतरा पर्वतीय पठार। देखिए चारों ओर से ऊँची पर्वत श्रेणी से पूरी तरह से या आंशिक रूप से घिरे हुए भाग को अंतरा पर्वतीय पठार कहते हैं। अंतरा पठार जो होती है ऊर्ध्व हलचलें लगभग क्षैतिज संतरों वाली शैलियों को बहुत ही बड़े भूभागों को जो है समुद्र तल से हजारों मीटर ऊँचा उठा देती है। संसार के अधिकांश ऊँचे पठार इसी श्रेणी में आते हैं और इसकी औसत ऊंचाई 3000 मीटर के आसपास मानी जाती है। तिब्बत का जो है विस्तृत एवं 450 मीटर ऊँचा पठार ऐसे ही एक उदाहरण है और यह वलित पर्वत जैसे हिमालय, कराकोरम्स, क्यूनलुन्स जो है तिलिसान से और दो और से घिरा हुआ होता है, यानी देखा जाए दोनों ओर से जो है काफ़ी घिरा हुआ होता है। क्लोरोडोरो दूसरा चिर परिचित उदाहरण है जो एक किलोमीटर से अधिक ऊँचा होता है। इसे नदी में जो है ग्रैंड कैनियन तथा अन्य महाखंडों को काट कर बना दिया जाता है। और मस्को और बोलीविया, ईरान और हंगरी इसी प्रकार के पठारों के अन्य उदाहरण हैं। तो यहाँ पर बहुत ही साफ शब्दों में बताया गया है कि इस तरह के जो है पठारों की जो ऊंचाई होती है तीन सौ सौ तीन हज़ार मीटर से ऊपर होती है और ये जो है तिब्बत का विस्तृत जो है यहाँ चार हज़ार पाँच सौ मीटर ऊँचा पठार उठाया है, जैसे उदाहरण के रूप में दिखाया गया है। अब देखते हैं इसका डायग्राम क्या बताता है। डायग्राम में से और भी क्लैरिटी होगी। देखिए यहाँ पर जो है अंतरा पर्वतीय पठार को दर्शाया गया है। अगर आप देख सकते हो तो दोनों साइड जो है ऊँचे पर्वत श्रृंखलाएँ हैं और बीच में जो है अंतरा पर्वतीय पठार है। उसके नीचे जो है अगर देखा जाए तो सी लेवल दिखाया जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है, यानी पहाड़ों के बीच में जो श्रेणी बनती है, जो क्षेत्र होते हैं, उसी को ये पर्वतीय पठार के नाम से जाना जाता है। क्योंकि दो यहाँ पर श्रेणियाँ दिखाई गई है और दोनों के बीच में एक जो है पठार क्षेत्र दिखाया गया है। तो इसी दो श्रेणियों के बीच में जो क्षेत्र बनते हैं उसी को ही हम अंतरा पठार पर्वतीय पठार कहते हैं। तो ये डायग्राम आपको जो है माइंड को बिल्कुल क्लियर कर देगा कि पठार होता कैसा है दो पर्वतों के बीच में। तो ये डायग्राम आपके लिए काफ़ी विस्तृत था। अगला जो हमारे समक्ष आया है गिरिपद। देखिए गिरिपद पठार या इसको हम पेडमाउंट भी कहते हैं, पेडमाउंट पठार के नाम से भी जाना जाता है। ये कहते हैं पर्वत के जो है पदों में स्थित अथवा पर्वतमाला से जुड़े हुए जो है पठारों से जिनकी दूसरी ओर मैदान समुद्र में गिरिपद पठार कहलाता है। यानी आपको कन्फ्यूजन हो गया होगा, कुछ समझ में नहीं आया होगा कि आखिर इसमें बात क्या कही गई है। सिंपल लैंग्वेज में देखा जाए तो पर्वत के पादों में स्थित, यानी पर्वत के पैरों में, ठीक है, पैरों के पास स्थित, ठीक है, अथवा जो है पर्वतमाला से जुड़े हुए, यानी अगर मान लीजिए कोई कहीं पर्वतमाला है और उसके जगह कुछ क्षेत्र जो है समतल है, तो उसी को ही हम क्या कहते हैं, गिरिपद पठार। यानी गिरी, गिरी मतलब क्या होता है, ऊंचा ऊंचा पर्वत श्रृंखलाएं, और पद मतलब उसके पैरों के नीचे। तो इसका मतलब समझ में गए होंगे आपके लिए क्लियर कि जो है बड़े बड़े जो है पर्वतमाला उसके जो है नीचे जो पठार क्षेत्र उपस्थित है, जो समतल जगह है, उसी को हम गिरिपद पठार कहते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा समझ के लिए था। देखिए क्षेत्रफल कम होने का सबसे बड़ा कारण ये भी रहता है कि अगर दो पर्वत श्रृंखलाएं हैं, अगर उसके बीच में अगर हम देखें तो कम ही होता है, यानी क्षेत्रफल बहुत ही कम ही रहेगा। और इन पठारों का निर्माण कठोर शैलों से होते हैं, यानी मजबूत शैलों से जो होता है इसका निर्माण होता है। भारत में मलबा पठार, दक्षिण अमेरिका में जो है पेंटागोनिया का पठार, जिसके एक और अंटार्कटिका महासागर और संयुक्त राज्य अमेरिका में जो है प्लेटोसियंस पर्वत और अंटार्कटिका तटीय मैदान के बीच प्लेटोनिशियंस पठार इसके सबसे अच्छे उदाहरण हैं। ये किसी समय बहुत ऊंचे थे, परंतु अब जो है अपरदन के बहुत से कारक द्वारा घिस घिस दिए गए हैं। इसी कारणवश इन्हें जो है अपरदन के पठार के नाम से भी जाना जाता है। यानी ये पठार जो है अपरदन के कारण घिस गए हैं, तो इसे अपरदन के पठार के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो गिरिपद पठार के बारे में आप समझ गए होंगे कि पर्वतों के जो पैरों के नीचे होते हैं उन क्षेत्रों को हम जो है क्या कहते हैं, गिरिपद पठार कहते हैं। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है महाद्वीपीय पठार। देखिए महाद्वीपीय पठार क्या होता है, धरातल के एक बहुत बड़े भाग के ऊपर उठने या बड़े भूभाग पर जो है लावा की परतों के काफ़ी ऊंचाई तक जाने से महाद्वीपीय पठारों का निर्माण होता है। अब देखिए यहाँ पर अगर देखा जाए तो साधारण शब्दों में धरातल के एक बहुत बड़े भाग के ऊपर, यानी धरातल होती है, वहाँ पर बहुत बड़े भाग के ऊपर उठने या जो है बड़े भूभाग पर लावा की परतों के काफ़ी ऊंचाई तक जाने से महाद्वीपीय पठारों का निर्माण होती है। महाराष्ट्र का लावा पठार उत्तर पश्चिम संयुक्त राज्य अमेरिका में स्नेक नदी पठार इस प्रकार के पठारों के उदाहरण हैं। यानी भारत में महाराष्ट्र के पास है और अमेरिका में देखा जाए तो ये नदी पठार स्नेहक जो होती है वहाँ पाया जाता है।
इनको निक्षेपण के पठार भी कहते हैं। महाद्वीपीय पठार अपने आसपास के क्षेत्रों तथा समुद्री तल से स्पष्ट ऊंचे उठे हुए दिखाई देते हैं। इस प्रकार के पठारों का विस्तार सबसे अधिक होता है और भारत का विशाल पठार जो है ब्राजील का पठार, अरब का पठार, स्पेन, ग्रीनलैंड और अंटार्कटिका के पठार, अफ्रीका तथा ऑस्ट्रेलिया के पठार महाद्वीपीय पठारों के सबसे अच्छा उदाहरण है। तो ये पर जो है महाद्वीपीय पठार जो है कई मानने में हर क्षेत्र में देखने को मिल जाता है। अब ये जो है महाद्वीपीय पठार दिखने में कैसा लगता है, चलिए देखते हैं कैसा लगता है ये। देखिए महाद्वीपीय पठार जो होती है कुछ इस तरह से देखने को आपको मिल सकता है। यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर जो है बिल्कुल ही जो है पर्वत श्रृंखलाएं होती है, यानी यहाँ पर सबसे बड़ी जो है पर्वत श्रृंखलाएं हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो दूसरी साइड भी पर्वत होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर डायग्राम में मेंशन नहीं है। यहाँ पर जो लिखा है महाद्वीपीय पठार, ये गलत लिखा गया है। ये एक्चुअली में जो है गिरिपद पठार के जो है एग्जाम्पल है। कहते हैं, देखिए दोस्तों, गलतियाँ जो है बुक में भी बहुत जगह देखने को मिलता है, तो इस बात को सुधारना ही सही रहेगा। महाद्वीपीय पठार जो होती है दोनों साइड से पर्वत पर्वत श्रृंखलाएं होती है और बीच के छोटे क्षेत्र होते हैं, ठीक है, तो उसे महाद्वीपीय पठार कहते हैं। लेकिन ये जो हमारा डायग्राम दिख रहा है वो गिरिपद पठार होता है। अब हम देख लेते हैं कि महाद्वीपीय पठार कैसा होता है। चलिए देखते हैं महाद्वीपीय पठार कैसा होता है। देखिए महाद्वीप पठार जो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो कि कॉन्टिनेंटल प्लेटूस दिया हुआ है, इसे महाद्वीपीय पठार कहते हैं। और इसके दोनों साइड अगर आप देखोगे तो समुद्र होते हैं। समुद्र के बीच में जो होता है ये महाद्वीपीय पठार जो है ऑटोमेटिक उठ जाता है। इसको हम टापू भी कह सकते हैं, जैसे आपने देखा होगा कई जगह टापू भी आपको नजर आएगा, ठीक है। तो ये जो होते हैं टापू के जैसे ही होते हैं, चारों तरफ से समुद्र से घिरे हुए होते हैं और बीच में जो होते हैं ये महाद्वीपीय पठार उठे हुए होते हैं। तो ये जो कई मानने में जो है बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि आपने देखा होगा कि टूरिस्ट जो होते हैं, टूरिज्म्स जितने भी होते हैं वो इन ऐसे जगहों पर जो है काफ़ी आकर्षित होते हैं और समय बिताने के लिए ये ऐसे जगह पर जाना ही पसंद करते हैं। तो इसके बेस पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप देखिए, अगर हम जैसे कि बात की है पर्यटकों की, तो आप जो हम देखेंगे कि इसका जो है इकोनॉमिकल वैल्यू क्या है। चलिए देखते हैं हमारा कि इसका इकोनॉमिकल वैल्यू क्या है प्लेटूस का। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है मानव जीवन में पठारों का महत्व। देखिए मानव जीवन में पठारों का क्या महत्व हो सकता है। कहते हैं लंबे समय से लगातार अपरदन के कारण पठारों के तल प्राय जो है असमतल हो जाते हैं और जिस कारण यहाँ जो है आवागमन के साधनों तथा जनसंख्या का पर्याप्त विकास नहीं हो पाता है। फिर भी पठार मानव के लिए बहुत उपयोगी है। पठारों ने मानव जीवन के निम्न प्रकार से प्रभावित किया है।
तो ये कई मायने में इंपॉर्टेंट रहता है। अगर देखा जाए यहाँ पर पहली हम उपयोगिता के रूप में तो कहते हैं खनिजों के भंडार है यहाँ पर। कहते हैं विश्व के अधिकांश खनिज पठारों से ही प्राप्त होते हैं। जितना भी विश्व में खनिज मिलता है वो पठार क्षेत्रों से ही मिलता है। जिन खनिजों पर हमारे उद्योग कच्चे माल के लिए निर्भर है, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के पठार में सोना, अफ्रीका के पठार में तांबा, हीरा और सोना तथा भारत के पठारों में कोयला, लोहा, मैगजीन, अभ्रक के विशाल भंडार पाए जाते हैं। तो आप समझ सकते हो कि पठारों का कितना महत्व है। कहते हैं पठारों से ही सभी चीज़ें जो मिनरल्स हमें मिलते हैं, जो हमारे कच्चे माल मिलते हैं, सारे के सारे जो होते हैं पठारों से ही हमें प्राप्त होते हैं। तो कई मायनों में जो है इसका जो है इकोनॉमिकल जो है महत्व बढ़ जाती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है जल विद्युत उत्पादन। देखिए जल विद्युत उत्पादन, पठारों के ढालों पर नदियाँ जल जो है प्रपात बनाती है और यह जल जो है प्राप्त जल विद्युत उत्पादन के आदर्श स्थल माने जाते हैं। देखिए देखा जाए तो पठार जो है ढालों पर नदियाँ बनाती है। देखो ढाल रहती है और ढाल की वजह से क्या होता है, बिजली उत्पादन करने के लिए एक आदर्श क्षेत्र मिल जाता है जहाँ पर बिजली बनाना बहुत ही सुगम हो जाता है। उसके बाद है ठंडी जलवायु। देखा जाए तो यहाँ पर काफ़ी ठंडी जलवायु मिलती है। कहते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पठारों के ऊँचे भाग ठंडी जलवायु के कारण जो है यूरोपवासियों को काफ़ी आकर्षित करती है और यहाँ रहकर उन्होंने जो है अर्थव्यवस्था का काफ़ी विकास भी किया है। उदाहरण दक्षिण और पूर्वी अफ्रीका, ये जो है ठंडी जलवायु और ये पठारी क्षेत्र है, जैसे कि दक्षिण और पूर्वी अफ्रीका है, तो ये कई मायने में इंपॉर्टेंट है। पशु चरण के लिए उपयोगी। देखिए ऐसे पठार क्षेत्र जो होते हैं पशुओं के लिए जो है अच्छे खासी जो है उनके लिए भोजन मिल जाते हैं। पठारी भाग जो है पशुचारण के लिए बहुत ही उपयोगी माना जाता है। ये भेड़ बकरी के पालन के लिए बहुत ही उपयोगी क्षेत्र माने जाते हैं। भेड़ बकरियों से से जो है वस्त्रों के लिए ऊन तथा भोजन के लिए दूध और मांस की प्राप्ति आसानी से हो जाती है। लावा से बने पठार उपजाऊ है। अंततः उन पर जो है अन्य पठारों की अपेक्षा कृषि का अधिक विकास हुआ है। तो देखा जाए पशुचारण के लिए भी ये काफ़ी उपयोगी सिद्ध होता है। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर, जिसका नाम आपको पता ही है कि हम पर मुख्य जो है स्थलरूप और उनका आर्थिक महत्व के विषय में जो है चैप्टर कर रहे हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके रिगार्डिंग जो हमारा अगला टॉपिक आया है मैदान। देखिए मैदान कई मायने में इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। धरातल पर पाई जाने वाले समस्त जो है स्थलकृतियों के मैदान सबसे अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। यानी धरातल पर पाई जाने वाली समस्त जो है स्थलकृतियों में मैदान सबसे अधिक महत्वपूर्ण होते हैं और यहाँ जो है इंसान रहते हैं। अंतिम जो है मध्य ढाल वाली लगभग सपाट और जो लहरीला विभिन्न भूमि का मैदान कहते हैं और मैदान धरातल के लगभग पचास पचपन प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है। देखा जाए तो पचपन प्रतिशत जो है काफ़ी मात्रा में फैला हुआ है और संसार के अधिकांश मैदान नदियों के द्वारा लाई गई मिट्टी से बनाए गए हैं। यानी संसार के अधिकांश मैदान जो है मिट्टी द्वारा जो है, जो नदियों द्वारा मिट्टी जो लाए जाते हैं उसके द्वारा बनाए गए हैं। मैदान की औसत ऊंचाई लगभग 200 मीटर होती है, यानी 200 मीटर होती है इसकी ऊंचाई। नदियों के अलावा कुछ मैदान का निर्माण जो है वायु, ज्वालामुखी और हिमानी द्वारा भी होता है। तो ये कई मायने में इम्पोर्टेंट रहता है कि इसकी मैदानों का जो निर्माण होता है वायु, ज्वालामुखी और हिमानी द्वारा जो है इसका निर्माण होता है। अति मंद ढाल वाली लगभग सपाट और शहरी निम्न भूमि को जो है काफ मैदान कहते हैं। तो आप इस डेफिनेशन के रूप में इसको याद कर सकते हो। उसके पश्चात हमारे समक्ष है मैदान का वर्गीकरण। देखिए, मैदानों का वर्गीकरण के रूप में अगर हम देखें तो बनावट के आधार पर मैदान का वर्गीकरण निम्न प्रकार हो सकता है। पहला तो यही होगा संरचनात्मक मैदान, अपरदन द्वारा बने मैदान, निक्षेपण द्वारा बने मैदान। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। सबसे पहले हमारे समक्ष आता है संरचनात्मक मैदान, यानी संरचनात्मक मैदान क्या है? कहते हैं इन जो है मैदानों का निर्माण मुख्यतः सागरीय तल अथवा जो है महाद्वीपीय जो है निम्नगमन तट के उत्थान के कारण हुआ है। कहते हैं ऐसे मैदान प्राय सभी महाद्वीपों के किनारे पर मिलते हैं। मेक्सिको की खाड़ी से सहारे फैली संयुक्त राज्य अमेरिका का दक्षिण पूर्वी मैदान इसका सबसे अच्छा उदाहरण है। भूमि के निचले धंसने के कारण भी जो है संरचनात्मक मैदान का निर्माण होता है। ऑस्ट्रेलिया के जो है मध्यवर्ती मैदान का निर्माण इसी प्रकार से हुआ है। तो संरचनात्मक मैदान जो है कई मायने में कई क्षेत्र में देखने को मिल जाता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है अपरदन द्वारा बने मैदान। देखिए अपरदन द्वारा कैसे मैदान बनते हैं। पृथ्वी के धरातल पर जो है जो है निरंतर अपरदन की प्रक्रिया चलती ही रहती है। देखा जाए तो पृथ्वी पर धरातल पर जो है अपरदन की प्रक्रिया चलती ही रहती है, जिससे जो है दीर्घकाल में पर्वत तथा पठार, नदी, पवन और हिमानी जैसे कारकों द्वारा घिस कर मैदानों में परिणत हो जाते हैं। और इस प्रकार बने मैदान पूर्णतः समतल नहीं होते हैं, कठोर शैलों के ढीले बीच बीच में खड़े रहते हैं। उत्तरी कनाडा जो है सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। पश्चिमी साइबेरिया का मैदान अपरदन द्वारा बनाए मैदान है। अपरदन द्वारा बनाए मैदानों के जो है संप्राय भूमि जो है पेनी जो है पेनीप्लान भी कहते हैं, इसे हम पेनीप्लान भी कहते हैं, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला जो हमारा टॉपिक है निक्षेपण द्वारा बने मैदान। आखिर निक्षेपण द्वारा कैसा मैदान बनता है? ऐसे मैदान का निर्माण जो है नदी, हिमानी, पवन आदि तथा जो है संतुलन के कारकों द्वारा ढोलो ढोले अवसादों से झील या समुद्र जैसे गतों के भरने से होता है। यानी मान लीजिए अगर बहुत अधिक मात्रा में गाढ़ आ रहा है तो गाढ़ के कारण क्या होगा, बड़े बड़े क्षेत्र जो होंगे भर जाएँगे और भरने से जो है इस तरह का जो है मैदान का निर्माण होना स्वाभाविक बात है।
कहते हैं झील या समुद्र जैसे गतों के भरने से ही ऐसा होता है। जब मैदानों का जो है निर्माण नदी द्वारा ढोए गए अवसादों के निक्षेपण से होता है तो उसे हम नदीकृत या जलोढ़ मैदान कहते हैं। तो इसी को दोस्तों क्या कहते हैं? जलोढ़ मैदान। अगर आपको समझ में आ गया होगा, जलोढ़ मैदान बहुत आसान है कि अपने साथ जो है कई तरह के जो है गत लेके आते हैं, तो ये धीरे धीरे भरते रहते हैं और भरे हुए जो क्षेत्र होते हैं, जो इससे बनते मैदान है, उसे ही हम जलोढ़ मैदान कहते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप का सिंधु गंगा का मैदान, उत्तरी चीन में हम जो है हंगोहो का मैदान, इटली में पो नदी द्वारा बनाया गया लोम्बार्डी का मैदान और बांग्लादेश का गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा मैदान जलोढ़ मैदानों के विशेष उदाहरण हुआ है, जो कि इसी तरह के बनाए गए मैदानों में से एक है। जब मैदानों का निर्माण झील में अवसादों के निक्षेपण से हो, होता है तो उसे हम सरोवरी या झील मैदान कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? सरोवरी या झील मैदान कहते हैं। कश्मीर और मणिपुर की घाटियाँ भारत में सरोवरी मैदानों के सबसे अच्छा उदाहरण के रूप में देखा जा सकता है। कश्मीर और मणिपुर की घाटी भारत जो है सरोवरी मैदान सबसे इंपॉर्टेंट और जो है अच्छा एग्जाम्पल है। जब मैदान का निर्माण हिमानी द्वारा ढोए पदार्थों के निक्षेपण से होता है तो उसे हम हिमानीकृत या हिमोड मैदान भी कहते हैं, क्योंकि हिमानी द्वारा ढोए गए कारणों से होता है, इसलिए इसको हम हिमानीकृत या हिमोड मैदान कहते हैं। कनाडा और उत्तर पश्चिमी यूरोप के मैदान हिमानीकृत मैदानों के सबसे अच्छा उदाहरण है। जब निक्षेपण द्वारा प्रमुख कारक पवन होते हैं तो उसे लोएस मैदान बनते हैं। उत्तरी पश्चिमी चीन के जो है लोएस मैदान का निर्माण पवन द्वारा उड़ाकर लाए गए धूल जो है सूक्ष्म धूल कणों के निक्षेपण से हुआ है, जो कि काफ़ी मायने में इम्पोर्टेंट भी है। यहाँ पर सारांश के रूप में देखा जा सकता है कि महाद्वीपीय जो है निम्नगमन तट के उत्थान अथवा भूमि के निचले धंसने के कारण बने हैं। मैदान को जो है हम शरीरात्मक मैदान कहते हैं। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि शरीरात्मक मैदान किसे कहते हैं? जो महाद्वीपीय निम्नगमन तट के उत्थान और भूमि के नीचे धंसने के कारण बने मैदानों को हम शरीरात्मक मैदान कहते हैं। पर्वत और पठारों के लंबे समय का समय तक अपरदन से बने मैदानों को अपरदन जनित मैदान या संप्राय भूमि भी कहलाती है। नदी, हिमानी पवन आदि तल जो है संतुलन के कारकों द्वारा ढोए पदार्थों के जमाव से बने मैदानों को निक्षेपण द्वारा बने मैदान भी कहते हैं। निक्षेपण द्वारा बने मैदानों के प्रकार हैं जलोढ़ मैदान, सरोवरी मैदान, हिमानीकृत मैदान और लोएस मैदान। तो ये काफ़ी मानने में इंपॉर्टेंट मैदान है जो कि निर्माण इसी कारणों से होता है। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर, मैदानों का आर्थिक महत्व। अब देखिए मैदानों का आर्थिक महत्व क्या हो सकता है? अगर देखा जाए तो मैदानों का आर्थिक महत्व जानना अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि हम सब जो है मैदानी क्षेत्र में ही रहना पसंद करते हैं और कहते हैं अधिक से अधिक सिटी जो होती है मैदानी क्षेत्र में ही रहते हैं, जहाँ पर लोग जो है निवास करते हैं।
ठीक है तो पहला तो यही आ जाता है कि उपजाऊ मृदा, यानी मिट्टी उपजाऊ होती है। मैदानों की जो मिट्टी सबसे अधिक उपजाऊ तथा जो है गहरी होती है और समतल होने के कारण सिंचाई के साधनों का पर्याप्त विकास हो जाता है और इन दिन दोनों कारणों से मैदानों में कृषि सर्वाधिक विकसित होती है। इसलिए मैदानों को संसार का अन्न भंडार भी कहा जा सकता है। यानी अन्न भंडार किसे कहते हैं? जो है उपजाऊ भूमि मुद्रा मृदा को, जो कि मैदानी भाग होती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है उद्योग का विकास। देखिए, उद्योग का विकास भी अत्यंत महत्वपूर्ण रहता है। कहते हैं समतल उपजाऊ एवं सिंचाई की सुविधाओं के कारण मैदानों में कृषि प्रधान उद्योग का विकास हुआ है, जिससे लोगों के रोजगार मिलता है तथा राष्ट्रीय उत्पादन तथा प्रति व्यक्ति आय भी काफ़ी मात्रा में बढ़ती है। अधिक जनसंख्या के कारण जो है कृषि तथा उद्योग के लिए सस्ते श्रमिक भी यहाँ पर जो है आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है यातायात की सुविधाएँ। कहते हैं मैदानों का तल जो है समतल होने के कारण यहाँ जो है आवागमन के साधन, रेल मार्ग, सड़कें, हवाई अड्डे आदि का बनना जो है सुविधाजनक होता है। तो इसीलिए जो है मैदानी क्षेत्र का इतना अधिक महत्व भी रहता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष सभ्यताओं के केंद्र। देखिए, मैदान जो है प्राचीन एवं आधुनिक सभ्यताओं के केंद्र के रूप में देखा जाता है। विश्व के प्रमुख नदी घाटी जो है सभ्यताओं का उद्भव मैदानों में से ही हुआ है। यानी देखा जाए तो जितना भी सभ्यताओं का जो विकास हुआ है वो सारे के सारे जो है मैदानी क्षेत्र से हुआ है, क्योंकि इसे घाटी सभ्यता का उद्भव कहा जा सकता है। सिंधु घाटी की सभ्यता और नील घाटी सभ्यता इसके सबसे अच्छे एग्जाम्पल माना जा सकता है। यदि बात करें हम अगली पॉइंट की तो यही बात दर्शाता है कि नगरों की सभ्यता, कहते हैं रेल, सड़क तथा नदियाँ द्वारा जो यातायात की सुविधाओं तथा कृषि और उद्योग के विकास ने नगरों की जो है स्थापना और विकास को काफ़ी जो है काफ़ी प्रोत्साहित किया है। मैदानों में विश्व के सबसे विकसित व्यापारिक नगर और पतन स्थित होती है और रोम, टोक्यो, कोलकाता, रंगून, कानपुर तथा पेरिस आदि इसी मैदानी में ही स्थित है। तो ये कई मानने में जो है इम्पोर्टेंट भी रखता है। अगर हम पॉइंट को यहाँ बात करें तो पॉइंट में यही बात दर्शाया गया है कि मैदानों का आर्थिक महत्व क्या है। देखिए, समतल और उपजाऊ जो है मृदा की प्राप्ति, उद्योगों के विकास की सुविधा, आगमन के साधनों के विस्तार की सुविधा, प्राचीन एवं आधुनिक सभ्यताओं केंद्र, व्यापारिक नगरों और बंदरगाहों की स्थापना जो है यही सबसे इम्पोर्टेंट है।